मिस्मिल्लार रह्मानी रहीम असलाम अलेकूम कंप्यूटर बेसिक में हमारा लेसन है लेसन नमबर 17 स्टार्ट मेन्यों इससे क्लिक करूं के चुप्यूटर हमें कुछ ऊप्शन जो में प्रवाइट करतां है तो हमारे पास अप्शन है त्रन ऑफ कंप्यूटर इस पर हम किलिक करेंगे तो हमारे पास यहां तीन अप्शन आ जाते हैं सबसे पहले हमारे पास जो है restart restart यानि कि हम अपने computer को restart करना यानि कि shut down window and start window again यानि कि बंद कर चालू करना और second option हम जब use करते हैं जब हम अपने PC को मुकमल यानि complete बंद करना और stand by, stand by ये option हम जब use करते हैं यानि कि जब हम computer use कर रहे हो तो हमें थोड़ी देर के बात में computer की ज़रुड़त है तो ये वाला option हम तब use करेंगे तो इस पर जब हम click करेंगे तो जब हम computer चालू करेंगे तो हमारा computer जो है यहाँ ही से जो है on होगा यानि कि जिस तर हम computer on करते हैं इसकी logo वगेरा window वगेरा चलती है तो ये इस option से जो direct computer on होगा तो हमारे पास दूसरा option है logo logo हम उस सूरत में करते हैं जब हम एक पी यूज़ करते हैं जिस तरह के मेरा computer है ये मेरी भेन या भाई जो है यूज़ करता है तो इसमें जो हमारे पास account बनाना पड़ता है यानि के second user या third user जो भी यूज़ करता है मुझे जो है अपनी setting जो है नज़र आएगी यानि कि मेरे software वगेरा जो होंगे data वगेरा यहां तो मुझे अपने show होंगे और second user को जो अपनी installation जो है show होगी तो इस तरह जो हमारे पास ये privacy लग जाती है एक computer में तो यानि के एक computer जो है दो लोगों में divide जाता है इसे cancel गया हमारे पास ये आलप ग्राइम्स में आलप ग्राइम्स यानि एसे सेरीस वगेरा है यानि के ये यहां जो ये सारे shortcut है यानि के हम जो computer में जो भी software वगेर इंस्ट्रॉल करते हैं तो हमारे पास जो है यहां पर इसके shortcut बन जाते हैं और यहां से हम easily यूज कर सकते हैं यह बहुत ही simple lesson है और यह website हानेनाजblogspot.com और मज़ीद update के लिए मुझे join कर सकते हैं यह मेरा page है Facebook का हानेनाज और यह मेरा YouTube का channel है आप जरूर सब्क्राइब करें और यह tutorial जो अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें मिलते हैं नेक्स tutorial में अल्ला हाफिस